नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इंडिया के number one CUET learning platform basic Shiksha पर। आज मैं बात करने जा रहा हूँ बेटा Biomolecules के बारे में, यानी कि जैव रसायनों के बारे में। ठीक है, चलिए सबसे पहली बात तो मैं ये बता देता हूँ, आप लोग बहुत बार ये बहुत कमेंट्स आपके आते हैं कि ये सेशन जो है ये वन शॉट सेशन होता है। ठीक है, ये हमारा वन शॉट सेशन होता है और वन शॉट सेशन में आपको क्या मिलेगा, एक ही लेक्चर के अंदर पूरा का पूरा कंसेप्ट मिलेगा और बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बारीकी नहीं रख सकते हैं, मतलब एक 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 डिटेल नहीं रख सकते हैं, वरना एक एक डिटेल रखेंगे तो लेक्चर जो होगा, लेक्चर का ड्यूरेशन जो हो जाएगा वो तीन से चार आवर हो जाएगा। और ये क्रैश कोर्स का मात इसको क्रैश कोर्स के माध्यम से हम आपको देने की कोशिश कर रहे हैं, तो हम इसे छोटा से छोटा, प्रिसाइज से प्रिसाइज रखने की कोशिश करेंगे। लेकिन मैं आपको ये बात बोलता हूँ बच्चों कि अगर किसी चैप्टर से, अगर हमारा, देखिए मैं आपको सीधा सीधा बात बोल रहा हूँ कि ऐसा नहीं है कि हमारे क्रैश कोर्स से 40 में से 40 क्वेश्चन जो होंगे हमारे सीधे क्रैश कोर्स से आएँगे, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ, बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ। लेकिन अगर बेटा 40 क्वेश्चंस हैं तो उसमें से 25 से लेके 30 क्वेश्चंस क्रैश कोर्स के माध्यम से ही आप लोग सही कर पाएँगे। तो इत्मीनान से, ध्यान से, दिल लगा के पढ़ाई करना शुरू करिए। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मेरे बच्चों क्लासिफिकेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के वर्गीकरण के बारे में बात करते हैं। ठीक साहब जी, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स को किन भागों में, कितने भागों में बांटा जा सकता है। तो देखिए किसके बेसिस पे हम कार्बोहाइड्रेट को बांट रहे हैं, मतलब किस आधार पे हम कार्बोहाइड्रेट को बांट रहे हैं, तो है on the basis of hydrolysis, यानी कि जल अपघटन। जल अपघटन अगर किसी कार्बोहाइड्रेट को करा रहे हैं तो क्या मिल रहा है, इसके आधार पे हम कार्बोहाइड्रेट्स को तीन फॉर्म में बांट देते हैं। पहला होता है बेटा मोनोसैक्राइड, ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों इसका सेम है। पहला होता है मोनोसैक्राइड, दूसरा होता है ऑलिगोसैक्राइड और तीसरा होता है मेरे बच्चों पॉलीसैक्राइड। सबसे पहले बात करते हैं मोनोसैक्राइड के बारे में। ऐसा कार्बोहाइड्रेट, ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसे जब पानी में डालें या उसका जल अपघटन कराएँ तो वो और ना टूटे, ठीक है साहब, वो और ना टूट पाए, इस तरीके के जो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं उनको हम लोग मोनोसैक्राइड बोलते हैं। तो जिसका आगे हाइड्रोलिसिस ना हो सके, मतलब वो सबसे छोटा भाग होता है किसी कार्बोहाइड्रेट का, ठीक है, उसको अब और नहीं तोड़ सकते हो, उसे और छोटा आप नहीं कर सकते हैं, और जल अपघटन उसका नहीं करा सकते हैं, और हाइड्रोलिसिस आप उसकी नहीं करा सकते हैं।
इस प्रकार के जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं मेरे बच्चे, उनको बोला जाता है क्या? मोनोहाइड्रेट। कई बार BHU एंट्रेंस में ये सवाल पूछा गया है, which of the following is a monosaccharide, निम्नलिखित में से कौन है जो मोनोसैक्राइड है। और आपका याद रखिएगा ग्लूकोज, फ्रक्टोज, राइबोज, गैलेक्टोज, ये सब के सब क्या होते हैं मेरे बच्चे? ये सब के सब मोनोसैक्राइड होते हैं, यानी कि इन्हें और तोड़ा नहीं जा सकता है। ठीक है बच्चे, अगली बात करते हैं ओलिगोसैकेराइड की। ओलिगोसैकेराइड मेरे बच्चे ऐसे कार्बोहाइड्रेट होते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट होते हैं ओलिगोसैकेराइड कि जिन्हें जब पानी में डाला जाए, जिनका अगर जल अपघटन हो मेरे प्यारे बच्चों, तो वो जल अपघटन ऐसे हो कि वो दो से दस मोनोसैकेराइड में टूटे। मोनोसैकेराइड सबसे छोटा भाग, उसको और नहीं तोड़ा जा सकता। ओलिगोसैकेराइड ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिन्हें जब पानी में डाला जाए और पानी उनका विघटन करे, उनको तोड़े, तो दो से दस मोनोसैकेराइड में ही ये क्या हो जाए, टूट जाए मेरे बच्चे। इसका एक एग्जाम्पल है मेरे बच्चों, क्या? सुक्रोज। क्या है? सुक्रोज इसे बोला जाता है, ठीक है, शर्करा जिसे बोलते हैं, mainly table salt, table sugar इसको बोला जाता है मेरे बच्चों। याद रखिए सुक्रोज जो होता है वो दो मोनोसैकेराइड में टूट जाता है, ठीक है, दो मोनोसैकेराइड्स में टूट जाता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज के, ठीक है। दूसरा है मेरे बच्चों माल्टोज, ठीक है, सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज, ये इन तीनों को, इन तीनों को जो जल के साथ अभिक्रिया कराई जाती है या जल अपघटन इनका कराया जाता है, तो ये दो मोनोसैकेराइड देते हैं। इस तरीके के कार्बोहाइड्रेट्स को हम क्या बोलते हैं साहब? इनको बोलते हैं ओलिगोसैकेराइड्स, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं बेटा पॉलीसैकेराइड्स की। देखो अगर बिल्कुल ना टूटे तो मोनोसैकेराइड, दो से दस में टूट जाए तो ओलिगोसैकेराइड, अगर दस से ज्यादा में टूट रहा है तो इसको बोलते हैं पॉलीसैकेराइड, यानी बहुसैकेराइड जिन्हें बोला जाता है, ठीक है। ज्यादा मोनोसैकेराइड में टूट जाए, किससे ज्यादा साहब जी? दस से ज्यादा मोनोसैकेराइड होने चाहिए उसमें, ठीक है। इसके एग्जाम्पल देखो बेटा, स्टार्च इसका एग्जाम्पल होता है, सेलुलोज इसका एग्जाम्पल होता है, ग्लाइकोजन इसका एग्जाम्पल होता है और गम्स इसके एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। एक बात बता देता हूं आपको, जितने पॉलीसेक्राइड्स होते हैं, ठीक है, उनको जब चखोगे तो वो मीठा नहीं लगेंगे, तो उनको नॉन शुगर भी बोला जाता है या आशर्करा भी बोला जाता है मेरे प्यारे बच्चों। जैसे देखो, अगर कोई बोले कि साहब फ्रक्टोज को चूसूंगा तो ये मीठा लगेगा कि नहीं, मैं कहूंगा जी हाँ साहब, फ्रक्टोज एक मोनोसैकेराइड है, उसे आप चाटेंगे तो वो आपको मीठा लगेगा, ठीक है, मीठा लगेगा। ये शर्करा है, ये एक शुगर है, ठीक है। अगर कोई बोले साहब सुक्रोज को अगर मैं हाथ पे रख के ऐसे चाटूंगा तो वो मीठा लगेगा कि नहीं, मैंने कहा क्या सब बात करते हैं जनाब, आप चीनी डालते हैं क्यों? नमकीन करने के लिए। सुक्रोज ही हमारा टेबल का शुगर होता है जो हम लोग खाने में मिलाते हैं, मतलब खाने का मतलब मिठाई वगैरह में, चाय में कुछ लोग मिलाते हैं, तो वो शुगर जो होता है वही होता है सुक्रोज। मीठा लगता है कि नहीं लगता है साहब? लगता है। लेकिन बेटा अगर आप जाएं किसी पौधे का सेल वॉल से उसका सेल्यूलोज को बाहर निकालने काट के और उसको चाटना शुरू करें तो वो आपको मीठा नहीं लगेगा। तो जितने पॉलीसेक्राइड्स होते हैं, जितने बहुसैक्राइड्स होते हैं, वो सब के सब नॉन शुगर होते हैं, यानी अशर्करा होते हैं, ठीक है। तो ये आपको मीठा नहीं लगेगा मेरे शेरों। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। अब मैं आपको बताता हूँ कार्बोहाइड्रेट जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहला होता है रिड्यूसिंग शुगर। देखो वहां पे जो हमने बांटा वो किस आधार पे बांटा कार्बोहाइड्रेट को, यहाँ पे अभी तक हमने कार्बोहाइड्रेट, देखो बांटने का तरीका होता है, लोगों को कई बेसिस पे बांट सकते हो। आजकल हमारे देश में हिंदू मुसलमान के नाम पे बांटना चल रहा है, कोई किसको सपोर्ट कर दे रहा है तो कोई किसका गला काट दे रहा है। ये एक बहुत ज़्यादा हमारे देश में एक्सट्रीमिज्म का उदय हो रहा है, बहुत सीवियर एक्सट्रीमिज्म है। गलती दोनों साइड की है, किसी एक की गलती नहीं है मेरे बच्चों, दोनों साइड से एक दूसरे को ललकारा जाता है तो इससे हो जाती है प्रॉब्लम। लेकिन देखिए सबको अपने धर्म की रक्षा करनी है, सबको अपने धर्म को बचाना है। धर्म को बचाने के चक्कर में लोग देश के बारे में भूल जा रहे हैं, तो उस ये तो चीज़ें होती रहती हैं, धीरे-धीरे लोग समझेंगे, धीरे-धीरे चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएंगी, कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। और एक महान वार के लिए, एक महान जंग के लिए कुछ कुर्बानियां होती ही हैं जो देनी ही पड़ती हैं, ठीक है मेरे बच्चों, ये चीज़ होती है। तो हमारा देश एक महान जंग की तरफ है, अभी हमको पता नहीं है पर एक महान जंग चल रहा है, लेकिन अंत में सब कुछ शांत होगा, पूरा देश एकजुट होकर रहेगा एक चीज़ को लेके कि हमारा देश पहले होना चाहिए, हमारा राष्ट्र हमारे लिए पहले होना चाहिए। तो आज देश में किस आधार पे बांटा जा रहा है? आज हम धर्म के आधार पे बांट रहे हैं, जात के आधार पे बांट रहे हैं। तो बांटने के कई तरीके, जोड़ने के तरीके आपको कम मिलते हैं। जैसे मैं बोल दिया कि हमारे लिए धर्म से बढ़कर हमारा देश होना चाहिए, अब कुछ लोग गाली देना शुरू करेंगे, ठीक है, ये उनको जाके बोलो, हम लोग तो अच्छे से रहते हैं, वो बोलेंगे इनको जाके बोलो हम अच्छे। मैं यार किसी को पॉइंट आउट नहीं कर रहा हूँ, सारे धर्म के लोग अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे होते हैं। कुछ एक असहिष्णु लोग होते हैं जो सारे धर्मों को बदनाम करते हैं, ठीक है।
तो यही है। तो बांटने के बहुत तरीके होते हैं। अब एक और तरीके से बांट दूं मैं कि कितने लोग Basic Siksha से पढ़े हैं ये एक साइड में होंगे, कितने लोग बाकी प्लेटफॉर्म से पढ़े हैं वो अलग साइड में। तो यहाँ पे मैंने किस आधार पे बांटा मेरे शेरों, यहाँ पे मैंने बांटा कि वो पढ़ाई कहाँ से की है। तो बांट आप किसी भी बेसिस पे सकते हैं, ठीक है। अब मैं बांटने जा रहा हूँ, यहाँ पे तो हाइड्रोलिसिस पे क्या बनता है उसके बेसिस पे बांटा गया। अब बांटने जा रहे हैं कि कौन अपचाई शर्करा है और कौन अनअपचाई शर्करा है, कौन रिड्यूसिंग शुगर है, कौन नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। बेटा रिड्यूसिंग शुगर हम किसे कहते हैं, ऐसे शुगर जो फेलिंग सोल्यूशन और टॉलेंस टेस्ट को दे दें, मतलब फेलिंग सोल्यूशन के साथ रिएक्ट कर जाएं और टॉलेंस रिएजेंट के साथ भी ये क्या कर जाएं, रिएक्ट कर जाएं। आपको पता है कि फेलिंग सोल्यूशन और टॉलेंस टेस्ट जो होता है ये कौन देते हैं, ये एल्डिहाइड्स देते हैं साहब, ये एल्डिहाइड्स देते हैं। और एक और लोग देते हैं मेरे प्यारे बच्चों, अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन भी देता है। सारी चीजें मैंने फ्री वाले बैच में लिखाई है, पेड में नहीं लिखाई है, ठीक है। लेकिन ये टेस्ट को एल्डिहाइड देता है और अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन भी इस टेस्ट को देते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो अपचाई शुगर किसे बोलेंगे, जो फेलिंग सोल्यूशन के साथ भी रिएक्ट करे और टॉलेंस रिएजेंट के साथ भी रिएक्ट करे, उनको बोलते हैं रिड्यूसिंग शुगर या अपचाई शर्करा। और जो इसके साथ रिएक्शन नहीं देते हैं मेरे बच्चे, वो क्या होते हैं, नॉन रिड्यूसिंग शुगर या अपचाई शर्करा। बेटा याद रखना, सुक्रोज जो होता है हमारा वो अनअपचाई होता है, ठीक है, या नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, इसकी कैटेगरी में आता है। मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा कि कौन अपचाई होगा कौन अनापचाई होगा, बस बता देता हूं, ठीक है। मतलब क्यों कोई अनापचाई और क्यों कोई अपचाई है ये नहीं बताऊंगा, ये बता देता हूं कि कौन अनापचाई है कौन अपचाई, मतलब कौन रिड्यूसिंग है कौन नॉन रिड्यूसिंग है, इतनी बातें, ठीक है। जल्दी में हम लोग हैं। चलो अब देखो ग्लूकोज के बारे में बात करते हैं। ग्लूकोज होता है C six H twelve O six, ठीक है। अब देखो कुछ रिएक्शन है जो एनसीईआरटी में मैंने बहुत शॉर्ट में इसको बताया है। बेटा जब ग्लूकोज की रिएक्शन हम एच आई रेड फास्फोरस के साथ करके हीट करते हैं मेरे बच्चों, तो ग्लूकोज एन हेक्सेन में परिवर्तित हो जाता है, ठीक है। जब हम ग्लूकोज को क्या करते हैं, C six H twelve O six को हम क्या करते हैं, जब हम इसे एच आई और रेड फास्फोरस के साथ ट्रीट करते हैं बेटा, तो ये किस पे परिवर्तित हो जाता है, ये परिवर्तित हो जाता है एन हेक्सेन में। बेटा जब ग्लूकोज को N H two O H के साथ, अब याद होगा कि N H two O H के साथ अभिक्रिया कौन करता है, जहां पे कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन यानी कि एल्डिहाइड या कीटोन इस अभिक्रिया को करते हैं मेरे बच्चों। तो जब इसको N H two O H के साथ इस ग्लूकोज को रिएक्ट कराया जाता है तो वहां पे ऑक्साइम का निर्माण होता है। और बेटा ऑक्साइम का निर्माण ये बात को दर्शा रहा है कि ग्लूकोज के अंदर क्या मौजूद है, कार्बोनिल समूह मौजूद है। कौन मौजूद है, कार्बोनिल ग्रुप या कार्बोनिल समूह मौजूद है।
ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, अगली चीज देखो, इसी, आ, ग्लूकोज को जब ऑक्सीडेशन कराया जाता है, पहले देखो जब इसी ग्लूकोज को ब्रोमीन वाटर के साथ रिएक्ट कराया जाता है, ये क्या होता है, ये एक मृद ऑक्सीकरण कारक होता है, यानी कि या एक माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट होता है। ठीक है, तो माइल्ड रिड्यूसिंग एजेंट जो होते हैं वो सिर्फ एल्डिहाइड को क्या कर पाते हैं, वो सिर्फ और सिर्फ एल्डिहाइड को, सॉरी वो एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करके क्या बना पाते हैं, एसिड बना पाते हैं। तो जब बी आर टू और एच टू ओ को यूज करते हैं, जो कि एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ग्लूकोज ग्लूकोनिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ये हमारा ग्लूकोज है, ऊपर वाला जो एल्डिहाइड होता है बेटा वो कार्बोक्सिलिक एसिड में हो जाता है। लेकिन जब इसी ग्लूकोज की अच्छे से ऑक्सीडेशन कराई जाती है, मतलब किसी मृद ऑक्सीकरण कारक नहीं, माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ नहीं, किसी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के साथ जब इसकी अभिक्रिया कराई जाती है मेरे बच्चों, तब ये किस में कन्वर्ट हो जाता है, सैक्रिक एसिड। सैक्रिक एसिड क्या होता है मैं बता देता हूं। यहाँ पे ऊपर वाले पे सी ओ एच है, नीचे वाले पे सी एच टू ओ एच है। ये कब बनता है, जब बी आर टू वाटर के साथ कराते हैं, मतलब हल्के फुल्के ऑक्सीकरण एजेंट का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब हम इसको नॉर्मल किसी ऑक्सीकरण कारक के साथ कराते हैं, तो ठीक ठाक के एम एन ओ फोर वगैरह, तो ये वाला भी एसिड बन जाता है ग्लूकोज का, और ये वाला भी पार्ट है वो भी एसिड बन जाता है। यानी कि सैक्रिक एसिड का मैं आप लोगों को स्ट्रक्चर बता देता हूं। इसको बोलते हैं सैक्रिक एसिड और इसको बोलते हैं हम लोग क्या, ग्लूकोनिक एसिड। बेटा याद रखो, ग्लूकोनिक एसिड का भी अगर आप ऑक्सीकरण करा दो, इसको भी ऑक्सीडाइज करा दो, तो ये भी किस में कन्वर्ट हो जाता है, सैक्रिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं ग्लूकोज के असली रिप्रेजेंटेशन कैसे दर्शाया जाता है। तो बेटा इस तरीके से ग्लूकोज को दर्शाया जाता है। इसको बोलते हैं कार्बन नंबर वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। टोटल छह कार्बन होते हैं। इसमें एक एल्डिहाइडिक ग्रुप होता है। कौन होता है? एल्डिहाइड। ठीक है, एक एल्डिहाइड समूह होता है। अच्छा बेटा एक बात याद रखो, ग्लूकोज को असली रूप में इस तरीके से लिखा जाता है, पहले कैपिटल डी ब्रैकेट में प्लस और इधर फिर ग्लूकोज लिखा जाता है, यानी कि डी प्लस ग्लूकोज इसका लिखा जाता है। अच्छा अगर मैं पूछूंगा ये डी क्यों लिखा जाता है, तो बहुत लोग बोलेंगे सर जी ये डेक्स्ट्रो होता है। नहीं मेरे बच्चे, डेक्स्ट्रो तो होता है ये, ठीक है, लेकिन ये डी क्या दर्शाता है, ये डी आया है ग्लिसरल्डिहाइड से। बेटा ये ग्लिसरल्डिहाइड होता है। यहाँ पे जब एच ओ एच और ओ एच सेम साइड में होते हैं, नीचे वाला सी एच टू ओ एच और ये ओ एच, जब दोनों सेम तरफ होते हैं तो उसको डी बोला जाता है, अगर ये अपोजिट होता है तो उसको एल बोला जाता है। तो यहाँ पे कैपिटल डी और स्मॉल एल जो होता है वो ग्लिसरल्डिहाइड के मुकाबले कि ओ एच की पोजीशन कैसी है इस चीज को दर्शाता है। यहाँ पे जो प्लस है ये दर्शाता है डेक्स्ट्रोरोटेटरी। ये प्लस इस बात को दर्शाता है मेरे बच्चे कि ये ग्लूकोज कैसा होता है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी। तो ग्लूकोज जो होता है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है। डेक्स्ट्रोरोटेटरी मतलब आपको पता है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में मैंने बताया था, जो, अ, प्लेन पोलराइज लाइट होती है, ठीक है, जो प्लेन पोलराइज लाइट होती है, जो समतलीय ध्रुवीय प्रकाश होता है, उसको वो किस डायरेक्शन में घुमाता है, वो क्लॉकवाइज या राइट डायरेक्शन में घुमाता है, ठीक है। तो इस तरीके से देख लीजिए, एल्डिहाइड OH, फिर OH इधर, फिर OH, OH, CH2, OH, ये इसका असली रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। आगे चलते हैं बेटा, कुछ, कुछ प्रॉपर्टी या कुछ गुणधर्म ग्लूकोज के ऐसे होते हैं, ये जो ये सीधा वाला जो स्ट्रेट वाला स्ट्रक्चर है ना, इससे, इससे कई सारी प्रॉपर्टीज एक्सप्लेन नहीं हो पाती है। जैसे ये सिर्फ इसके पास एल्डिहाइड ग्रुप है, फिर भी ये सिर्फ टेस्ट को नहीं देता है, ऐसे करके कुछ है तो एनसीईआरटी में लिखा है। तो इस चीज को एक्सप्लेन किया गया, बोला गया कि ग्लूकोज कभी-कभी क्या करता है मेरे बच्चे, ग्लूकोज एक साइक्लिक यानी कि चक्रीय संरचना बना लेता है, साइक्लिक स्ट्रक्चर बना लेता है। वो कैसे बनाता है मेरे बच्चे, यहाँ पे जो पाँचवें नंबर का कार्बन से जो OH जुड़ा है, इस ऑक्सीजन के ऊपर है लोन पेयर, ऑक्सीजन के ऊपर लोन पेयर यानी कि ये क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल या नाभिक रागी हो जाता है। अब ये नाभिक रागी तो हो गया साहब जी, अब ये क्या करता है, ये ढूंढता है किसी इलेक्ट्रॉन रागी को, और एल्डिहाइड में कार्बन के ऊपर आंशिक धनावेशी आवेश होता है यानी कि पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, तो ये वाला कार्बन एक इलेक्ट्रोफाइल या इलेक्ट्रॉन रागी बन जाता है। आपको पता है एल्डिहाइड और कीटोन की जब अल्कोहल के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या बनता है, हेमी एसिटल बनता है। तो क्या होता है, यहाँ का ऑक्सीजन जाके जुड़ जाता है इस कार्बन के साथ और कुछ इस तरीके का चक्रीय संरचना बनती है, साइक्लिक स्ट्रक्चर बनता है मेरे बच्चे। अब एक बात मैं आप लोगों को बता देता हूं कि देखो इस वाले कार्बन के नीचे वाले कार्बन को नोटिस करो, दो संरचनाएं बनती हैं, एक ये संरचना बनती है, एक ये संरचना। बेटा याद रखना, जब ये सेकंड नंबर, ये देखो पहला वाला कार्बन है जिससे ओ जुड़ा है, ये दूसरा वाला कार्बन, अगर मान लो पहले नंबर का OH और दूसरे नंबर का OH सेम साइड आ जाता है तो इसको बोलते हैं बेटा अल्फा एनोमर, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, अल्फा फॉर्म बोलते हैं। तो इसको बोलेंगे जब ये OH और H सेम साइड आएगा तो D और प्लस का मतलब तो बता दिया है, तब इसको बोलेंगे अल्फा D प्लस ग्लूकोज बोलेंगे। लेकिन जब ये OH ये OH अपोजिट साइड विपरीत दिशा में होगा तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बीटा D प्लस ग्लूकोज के नाम से इसको हम लोग क्या करते हैं मेरे बच्चों, जानते हैं, ठीक है। यही बात आप लोगों को बस रखनी है, क्या अपने दिमाग में, अपने दिमाग में इसी चीज को आप लोग क्या कर लीजिए, बसा लीजिए, ठीक है प्यारे बच्चों। यहां तक आप लोगों को माहौल क्लियर हो गया, ठीक है ना।
हाँ तो याद रखिएगा, ये जब O H O H O H और O H same side होंगे दूसरे वाले कार्बन का तो अल्फा डी प्लस ग्लूकोज, और जब ये ओ एच और ये ओ एच अपोजिट साइड होंगे तो बीटा डी प्लस ग्लूकोज होगा, ठीक है, माइनस लेगा प्लस ग्लूकोज, ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है। एक बात और बता देता हूँ, ग्लूकोज का जो अल्फा और बीटा फॉर्म होता है, ठीक है, ग्लूकोज का जो अल्फा और बीटा फॉर्म, इसमें किस चीज का अंतर होता है? खाली पहले वाला जो कार्बन है, ये देखो, ये पहले वाला जो कार्बन है, उस पहले वाले कार्बन पे एक ग्रुप की पोजीशन इंटरचेंज होती है। यहाँ पे OH इधर, H इधर, यहाँ पे OH इधर, H इधर। तो फर्स्ट पोजीशन पे अगर एक ग्रुप का इस अरेंजमेंट अलग है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, एनोमर बोलते हैं। तो बेटा ग्लूकोज का अल्फा और बीटा फॉर्म, इनके बीच में आपस का अगर कोई पूछे क्या रिश्ता है, तो इनके बीच में एनोमर का रिश्ता होता है, ठीक है, बस ये याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं मेरे बच्चे फ्रक्टोज की। फ्रक्टोज का भी जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C six H twelve O six. क्या फॉर्मूला होता है, C six H twelve O six इसका फॉर्मूला होता है मेरे बच्चे। इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है, यहाँ पे एक कीटोनिक ग्रुप पाया जाता है। कौन सा ग्रुप पाया जाता है, कीटोनिक ग्रुप, मतलब फ्रक्टोज में कीटोन पाया जाता है। बेटा एक बात याद रखना, ठीक है, कि जो हमारा ग्लूकोज होता है, हमारा ग्लूकोज एक रिड्यूसिंग शुगर होता है। कैसा शुगर होता है, एक बात आप लोग याद रखिएगा, यह एक रिड्यूसिंग शुगर होता है, रिड्यूसिंग शुगर यानी कि अपचायी शर्करा होता है, ठीक है, याद रखिएगा ये चीज। चलिए आगे चलते हैं मेरे बच्चों, बात करते हैं फ्रक्टोज की। अच्छा देखो फ्रक्टोज क्या है हमारा, फ्रक्टोज एक कीटोन है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कीटोन, इसमें क्या होता है, पहले वाला जो ये वाला फर्स्ट कार्बन, ये सेकंड कार्बन, पहले वाले कार्बन पे C H two O H होता है, सेकंड पे कीटोन, फिर O H, O H, O H और C H two O H होता है, ठीक है। अब जैसे कि तुम जानते हो इसकी भी कुछ प्रॉपर्टीज थी, कुछ गुणधर्म थे जो कि ये सीधे वाले स्ट्रक्चर से नहीं एक्सप्लेन हो पाया। तो फिर वही सेकेंड लास्ट कार्बन पे जो ओ एच जुड़ा है, इसका लोन पेयर या एक नाभिकीय रागी की तरह व्यवहार करेगा, ये कार्बन इलेक्ट्रॉन रागी यानी कि इलेक्ट्रोफाइल, ये न्यूक्लियोफाइल, ये जाके उसके ऊपर क्या हो जाएगा, अटैक हो जाएगा। जब ये उसके ऊपर जाके अटैक होगा तो फिर से बेटा दो फॉर्म बनेंगे, आप लोगों को याद रखिएगा। बस यहाँ पे जो नॉमेनक्लेचर होगा वो थोड़ा सा क्या होगा, अलग होगा। बेटा आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पे जब ये सेकंड ये सेकंड कार्बन वहाँ देखे थे, लेकिन यहाँ पे थर्ड कार्बन देखेंगे। जो थर्ड कार्बन है मेरे बच्चे, थर्ड कार्बन का OH और अगर CH2OH, third carbon का OH और CH2OH अगर सेम साइड है, एक ही तरफ है, तो उसको बोलते हैं अल्फा डी माइनस फ्रक्टोज। बेटा डी वही है, जो ग्लिसरल्डिहाइड से आया है। अल्फा समझ गए, सी एच टू ओ एच और ओ एच सेम साइड, माइनस है यानी कि फ्रक्टोज हमारा कैसा होता है, लीवो रोटेटरी होता है, ठीक है, यानी कि ये लाइट को किस किस तरफ घुमाता है, एंटी क्लॉकवाइज घुमाता है, काउंटर क्लॉकवाइज घुमाता है, या बाईं तरफ घुमाता है या लेफ्ट साइड घुमाता है। लेकिन जब यही बेटा सी एच टू ओ एच और ये ओ एच साइक्लिक वाले संरचना में अगर अपोजिट दिशा में ये दोनों होते हैं मेरे बच्चे, तो उसी को हम लोग बीटा डी फ्रक्टोज के नाम से भी जानते हैं। तो बताओ अल्फा और बीटा फ्रक्टोज इनके बीच में भी आपस में क्या रिलेशन है मेरे बच्चे? बेटा इनको हम एनोमर नहीं बोलते हैं जनरली, इन्हें हम एपीमर के नाम, एपीमर का दर्जा देते हैं, क्योंकि एनोमर का दर्जा हम जनरली तभी देते हैं बच्चों जब सी वन के ऊपर फर्क होता है। यहाँ पे जो फर्क आया है वो किसके ऊपर आया है, सी टू के ऊपर आया है, ठीक है। तो इनको हम मेनली क्या बोलेंगे, एपीमर बोलेंगे, ठीक है। वो भी एपीमर है, लेकिन जब पहले पे रहता है तो उसे एनोमर बोल दिया जाता है, ठीक है। एक और बात याद रखिएगा बेटा, फ्रक्टोज भी जो होता है वह एक रिड्यूसिंग शुगर होता है, यानी कि अपचाई शर्करा होता है। अब कहोगे सर रिड्यूसिंग शुगर तो वो होते हैं गुरुजी जो क्या करते हैं, जो टॉलेंस रिएजेंट और फेलिंग सॉल्यूशन इनके साथ रिएक्ट करें। और आपने लिखवाया था हमें कि इनके साथ एल्डिहाइड रिएक्ट करता है। गुरुजी यहाँ पे तो कीटोन है, इसे तो नहीं रिएक्ट करना चाहिए, लेकिन मैंने ये भी लिखाया था कि एल्डिहाइड तो करता है उसके साथ रिएक्ट, साथ में अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन भी करता है। तो बेटा देखो ये कीटोन, ये अल्फा पोजीशन, ये भी अल्फा पोजीशन, तो बेटा कीटोन है लेकिन अल्फा पोजीशन पे OH है, तो ये क्या है, एक प्रकार का, ये एक प्रकार का अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन है। तो बेटा अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन भी जो होते हैं वो फेलिंग सॉल्यूशन और टॉलेंस रिएजेंट इन दोनों के साथ अभिक्रिया करते हैं। तो ये भी कैसा होता है, रिड्यूसिंग शुगर होता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं मेरे बच्चे डायसेक्राइड के बारे में। अच्छा डायसेक्राइड कैसे बनता है, जब दो मोनोसेक्राइड आपस में जुड़ जाते हैं। अब एक बात याद रखिएगा बेटा, सबसे पहला जो हमको डाइसेक्राइड पढ़ना है वो सुक्रोज के बारे में पढ़ना है। सुक्रोज के बारे में बता देता हूं, ये दो प्रकार के मोनोसेक्राइड से मिलकर बना होता है। एक होता है अल्फा डी प्लस ग्लूकोज और दूसरा होता है बीटा डी माइनस फ्रक्टोज। ध्यान से सुनिएगा, अल्फा डी प्लस ग्लूकोज और बीटा डी माइनस फ्रक्टोज से मिलके बना होता है। अच्छा मिला होगा तो बॉन्ड बना होगा। कोई अगर पूछे कि किसी कार्बोहाइड्रेट में चाहे वो डाइसेक्राइड हो, ठीक है, या वो पॉलीसेक्राइड हो, उसमें बॉन्ड कौन होता है बेटा, तो याद रखिएगा मोनोसेक्राइड के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको बोलते हैं ग्लाइकोसिडिक लिंकेज या ग्लाइकोसिडिक बंध के नाम से उन्हें हम क्या करते हैं, जानते हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पे सी वन ग्लूकोज का सी वन और फ्रक्टोज के सी टू के बीच में क्या होती है मेरे बच्चे, यहाँ पे बॉन्डिंग होती है और यहाँ पे C one C two glycosidic बंध बनता है या C one C two glycosidic bond का यहाँ पे क्या होता है मेरे बच्चे, निर्माण होता है। ठीक है, यहाँ पे आप लोगों को ये बात आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई मेरे शेरों। ठीक है बच्चे, बहुत बढ़िया। ठीक है, अब एक और बात देखो कि हमारा जो सुक्रोज होता है, यानी कि जो हमारा सुक्रोज है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है, लेकिन हमारा जो ग्लूकोज होता है वो 52.5 डिग्री राइट में घुमाता है और हमारा जो फ्रक्टोज होता है वो 92.4 डिग्री लेफ्ट में घुमाता है। ये अलग-अलग ये मैंने यहाँ पे वैल्यू लिखी है, लेकिन हमारा जो सुक्रोज होता है वो क्या होता है, डेक्स्ट्रोरोटेटरी, यानी कि वो राइट में घुमाता है। लेकिन जब बेटा हम अपने सुक्रोज को हाइड्रोलिसिस कराते हैं, यानी कि जल अपघटन कराते हैं, अब तुम मालूम है अगर किसी भी पॉलीसेक्राइड को या डाइसेक्राइड को जब आप हाइड्रोलिसिस कराएँगे तो वो अपने उपघटकों में टूट जाता है, वो अपने जिससे वो बना है उसमें टूट जाता है। सुक्रोज क्या था मेरे बच्चे, डेक्स्ट्रोरोटेटरी था। ठीक है, जब ये टूटा, जब ये टूटा तो किसमें टूटा, ये टूटा ग्लूकोज में और साथ में फ्रक्टोज में टूट गया मेरे बच्चे। ठीक है, ग्लूकोज में टूट गया, फ्रक्टोज में टूट गया। अब ग्लूकोज क्या है, डेक्स्ट्रो, लेकिन ये कितना घुमाता है, बावन दशमलव पांच। फ्रक्टोज क्या है, लीवो, ये कितना घुमाता है, 92.4। तो सुक्रोज तो डेक्स्ट्रो था, पानी में डाले ग्लूकोज और फ्रक्टोज में टूट गया, ग्लूकोज इसमें से डेक्स्ट्रो, फ्रक्टोज इसमें से लीवो। लेकिन ओवरऑल ये जो विलयन है, ओवरऑल ये जो सोल्यूशन है, उसमें लीवो वाला एंगल ज्यादा है, तो यानी कि ये ओवरऑल सोल्यूशन जो रहता है, ओवरऑल सोल्यूशन वो कैसा हो जाता है, लीवो रोटेटरी हो जाता है। तो बेटा जब सुक्रोज को जल में आप अपघटित करते हैं, जल में आप तोड़ते हैं, तो सुक्रोज डेक्स्ट्रो रहता है, टूटने के बाद ग्लूकोज और फ्रक्टोज बनता है, जिसमें से फ्रक्टोज का रोटेशन ज्यादा होता है, तो इस वजह से ये विलयन, ये सोल्यूशन कैसा हो जाता है, लीवो। तो सुक्रोज को पानी में घोलने में से क्या होता है बेटा, यहाँ पे इन्वर्ट हो जाता है कॉन्फ़िगरेशन, यानी कि बदल जाता है, इसकी अप्रवृत्त हो जाता है ये। ठीक है, इसीलिए सुक्रोज को हम किस नाम से जानते हैं मेरे बच्चे, इन्वर्ट शुगर के नाम से भी जानते हैं या अप्रवृत्त शकरा के नाम से भी इसे हम जानते हैं। ठीक है, चलिए मेरे बच्चों आगे बात करते हैं हम माल्टोज के बारे में। ठीक है, अब पूछा माल्टोज भी एक क्या है, डाइसेक्राइड है। डाइसेक्राइड का मतलब क्या होता है मेरे बच्चे, यहाँ पे दो क्या मिले होते हैं, यहाँ पे दो हमारे बने होते हैं, ठीक है, यहाँ पे दो हमारे बने होते हैं मेरे बच्चे, दो अल्फा डी ग्लूकोज से मिलके बना होता है। तो पूछे कोई माल्टोज किससे मिलके बना होता है, कह दो ये सर दो ग्लूकोज से मिलके बना होता है। दोनों ग्लूकोज कैसे होते हैं, अल्फा डी ग्लूकोज होते हैं। अच्छा, यहाँ पे किस किस कार्बन के बीच में बंद होता है, यहाँ पे एक ग्लूकोज के सी वन और दूसरे ग्लूकोज के सी फोर के बीच में ग्लाइकोसिडिक बंध होता है। तो माल्टोज में याद रखिएगा ये किससे मिलके बना होता है, ग्लूकोज से मिलके बना होता है। बाजरे एग्रीकल्चर में पढ़ते हो ना, बा, बाजरे उजरे में क्या पाया जाता है, माल्टोज पाया जाता है।
बियर मैन्युफैक्चरिंग जो होती है, बियर बनाने के लिए, अल्कोहल बनाने के लिए हमें ग्लूकोज की ज़रूरत होती है और ग्लूकोज टूट जाता है कुछ एंजाइम की मदद से अल्कोहल में, तो ग्लूकोज हमें इसमें ज़्यादा मिलता है। जैसे अगर फ्रक्टो सुक्रोज को तोड़ोगे तो उसमें हमको एक ग्लूकोज मिलेगा, एक हमें फ्रक्टोज मिलेगा, लेकिन जब माल्टोज को तोड़ोगे तो हमें दो ग्लूकोज मिलेंगे। यहाँ ज़्यादा ग्लूकोज अवेलेबल रहता है तो हम यही इस्तेमाल करते हैं बेटा, ठीक है, बियर वगैरह बनाने में। और यह एक क्या होता है, अपचाई, अपचाई शर्करा होता है, यानी कि ये क्या होता है मेरे बच्चे, माल्टोज, या एक रिड्यूसिंग शुगर होता है। आगे बात करते हैं लैक्टोज। लैक्टोज का बेटा, लैक्टोज को हम लोग मिल्क का शर्करा भी कहते हैं, यानी कि मिल्क का शुगर भी इसको कहा जाता है। अच्छा, ये किससे मिलके बना होता है बेटा? ये बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज से मिलके बना होता है, याद रखना ये सब नाम, ठीक है। लैक्टोज किससे मिलके बना होता है? बीटा डी गैलेक्टोज और बीटा डी ग्लूकोज से। और यहाँ पे गैलेक्टोज का सी वन बीटा डी ग्लूकोज के सी फोर के साथ जुड़ के ग्लाइकोसिडिक, ग्लाइकोसिडिक बंध या लिंकेज का निर्माण करते हैं। बेटा याद रखिए लैक्टोज भी जो हमारा होता है वो रिड्यूसिंग शुगर होता है, यानी कि ये अपचाई शर्करा होता है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। यहां तक आप लोगों को क्लियर हो गया साहब जी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं कुछ पॉलीसेक्राइड्स की। पॉलीसेक्राइड में सबसे पहला नाम जो है वो किसका है मेरे बच्चे? स्टार्च का सबसे पहला नाम है। चलिए ध्यान से देखते हैं, स्टार्च जो होता है वो किससे, पॉलीसेक्राइड मतलब 10 मोनोसेक्राइड से ज्यादा में टूटेगा। जब 10 मोनोसेक्राइड से ज्यादा में टूट रहा है तो पॉली, अगर 2 से 10 है तो ओलिगो, अगर 2 में है तो डाइसेक्राइड बोलते हैं, 2 में टूट रहा है। बेटा देखो स्टार्च जो होता है, स्टार्च सिर्फ और सिर्फ अल्फा ग्लूकोज से मिलके बना होता है। किससे मिलके बना होता है मेरे बच्चे? अल्फा ग्लूकोज से मिलके बना होता है, ठीक है। अच्छा याद रखना, हमारा जो स्टार्च होता है मेरे बच्चे वो दो प्रकार का होता है। एक होता है एमाइलोज, मतलब दो भाग से मिलके बना होता है। पहला भाग होता है मेरे बच्चे एमाइलोज और दूसरा भाग होता है मेरे बच्चे एमाइलोपेक्टिन। बस इतना फर्क सुनो, एमाइलोज 15 से 20% भाग बनाता है किसका? स्टार्च का, और ये जल में घुलनशील होता है, ठीक है। वाटर में ये क्या होता है मेरे बच्चे? सॉल्युबल होता है। अब इसमें याद रखना, एक जैसे ग्लूकोज से ही बना, सिर्फ ग्लूकोज से बना है, तो इसमें एक ग्लूकोज का सी वन और दूसरे ग्लूकोज के सी फोर के बीच में लिंकेज होता है। अगली बात करते हैं एमाइलोपेक्टिन। अब जैसे ये 15 से 20 बनाता है तो ये 80 से 85% निर्माण करता है। बेटा इसमें याद रखना, इसमें सी वन और सी फोर के बीच, जैसे एमाइलोज में सी वन एक ग्लूकोज का सी वन दूसरे ग्लूकोज के सी फोर के बीच में बंद होता है, तब जुड़े होते हैं। इसमें भी बंद जो होता है वो सी वन और सी फोर के बीच में होता है, लेकिन जब C one C four C one C four C one C four सब जुड़ जाते हैं ना कई सारे, उसके बाद सी वन और सी सिक्स के बीच में क्या हो जाती है, शाखा बन जाती है, मतलब इनके बीच में ब्रांचिंग हो जाती है, ये दोनों भी आपस में जुड़ने लगते हैं। इसी की वजह से ये क्या होता है बेटा, ये घुलनशील जल में नहीं होता है। जब जब ब्रांचिंग बढ़ेगी तो घुलनशीलता कम होती है मेरे प्यारे बच्चों, ये बात आप लोग नोट कर लीजिए। ठीक है साहब, आगे बढ़ा जाए। अब बात करते हैं सेलुलोज की। कहां पाया जाता है? प्लांट के सेल वॉल में पाया जाता है। ठीक है, अच्छा ये किस मोनोसेकेराइड से मिलके बना होता है? ये बीटा डी ग्लूकोज से मिलके बना होता है। देखो ये अल्फा ग्लूकोज से मिलके बना होता है। पॉलीसेकेराइड में स्टार्च जो होता है वो अल्फा ग्लूकोज से मिलके बना होता है, लेकिन हमारा जो सेलुलोज होता है वो बीटा डी ग्लूकोज से मिलके बना होता है बेटा। और यहाँ पे एक ग्लूकोज का सी वन दूसरे ग्लूकोज के सी फोर के साथ क्या बनाया होता है, ग्लाइकोसिडिक बंध का निर्माण या ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड का निर्माण किया होता है। आखिरी बेटा, आखिरी है ग्लाइकोजन। अच्छा, स्टार्च जो होता है, स्टार्च, इसका इस्तेमाल प्लांट्स करते हैं अपने फूड को स्टोर करने के लिए। उसी प्रकार जो ग्लाइकोजन होता है इसका इस्तेमाल एनिमल्स या जंतु करते हैं अपने फूड को स्टोर करने के लिए। मतलब जो ग्लूकोज बनाते हैं ना, तो प्लांट उसको स्टार्च में कन्वर्ट कर देते हैं, और हम लोग उसको किस में कन्वर्ट कर देते हैं शेरों, हम उसे कन्वर्ट कर देते हैं किसमें मेरे प्यारे बच्चों, हम उसे ग्लाइकोजन में। अच्छा, ग्लाइकोजन जो होता है बेटा वो पूरी तरीके से एमाइलोपेक्टिन के जैसा होता है। ठीक है, उसका मिलन मतलब सब कुछ किसकी तरह होता है, एमाइलोपेक्टिन की तरह होता है। और ये आ, किससे मिलके बना होता है, ये भी सिर्फ और सिर्फ ग्लूकोज से मिलके बना होता है। ठीक है, चलिए अब हम लोग जल्दी जल्दी बात करते हैं मेरे बच्चे प्रोटीन्स के बारे में। ठीक है, प्रोटीन्स क्या होते हैं, ये पॉलीमर होते हैं किसका, अमीनो एसिड का, पॉलीमर्स ऑफ अमीनो एसिड। ठीक है, यानी कि ये अमीनो एसिड के बहुलक होते हैं। अमीनो एसिड के ये क्या होते हैं मेरे बच्चे, बहुलक होते हैं। कई सारे अमीनो एसिड आपस में जुड़ते हैं तो किसका निर्माण करते हैं मेरे बच्चे, ये निर्माण करते हैं प्रोटीन्स का। अच्छा, अमीनो एसिड किसे बोलते हैं? अमीनो एसिड में देखो क्या होता है मेरे बच्चे, ध्यान से सुनिएगा। अमीनो एसिड में एक कार्बन होता है, उस कार्बन से एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़ा होता है, उससे एक एन एच टू ग्रुप, तो अमीनो एसिड। अब बची दो संयोजकता, एक संयोजकता पे आर यानी कि एल्काइल ग्रुप कोई होता है, एक कोई एल्काइल वर्ग होता है और एक क्या होता है मेरे बच्चे, हाइड्रोजन होता है। बेटा अब इसी आर को बदलते जाओ, बदलते जाओ, बदलते जाओ और नए नए अमीनो एसिड बनते जाएँगे। इस तरीके के अमीनो एसिड को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, alpha amino acid. Alpha amino acid वो अमीनो एसिड होता है जिसमें बीच वाले कार्बन से जिससे एन एच टू जुड़ा है ना, उसी से क्या जुड़ा हो, कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी जुड़ा हो। कहोगे सर बीटा अमीनो एसिड भी कोई होता है? मैं कहूंगा जी साहब, ये देखिए जैसे ये हो गया। अब देखो ये का ये हो गया क्या बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड, ये अल्फा हो गया और ये बीटा। तो यहाँ पे ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, बीटा पे यहाँ पे क्या है, अमाइन ग्रुप है, तो इसको बोलते हैं बीटा अमीनो एसिड। नेचर में मुख्य रूप से कौन पाए जाते हैं मेरे बच्चे, अल्फा अमीनो एसिड पाए जाते हैं। ठीक है, चलो अब मैं बता रहा हूं, अब ये आर को बदलते रहोगे, आर को अलग अलग बदलते रहोगे और नए नए अमीनो एसिड तुम्हें वहां क्या होने लगेंगे मेरे बच्चे, प्राप्त होने लगेंगे। चलो देखो सबसे पहले जब आर, देखो सबसे पहला अमीनो एसिड है ग्लाइसिन। अच्छा ग्लाइसिन के बारे में मैं कुछ बातें बता देता हूं मेरे बच्चों। ग्लाइसिन में आर, आर बदलता रहेगा, अमीनो एसिड बदलता रहेगा। ग्लाइसिन में आर की जगह पे क्या लग जाता है, एच लग जाता है। ठीक है, तो एच लग जाता है तो यानी कि ग्लाइसिन दिखने में कुछ इस तरीके से होता है। ठीक है, और बेटा एक बात याद रखना, ग्लाइसिन ही इकलौता ऐसा अमीनो एसिड होता है जिसके अंदर प्रकाशीय समावयवता या ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पे इस कार्बन पे दो ग्रुप क्या हो जाते हैं, सेम हो जाते हैं। बेटा आर की जगह पे सी एच थ्री लग जाता है तो वो एलिनिन हो जाता है, आर के जगह पे अगर आइसोप्रोपाइल ग्रुप लग जाता है तो वैलिन हो जाता है, अगर ये ग्रुप लग जाता है मेरे बच्चे इसके जगह पे, ठीक है, या इसको क्या बोलते हैं, आइसोब्यूटाइल ग्रुप अगर लग जाता है तो उसे ल्यूसीन बोलते हैं। यहाँ पे उसके थ्री लेटर सिंबल है, यहाँ एक लेटर का कोड है इसका। ठीक है बेटा, अगर ये ग्रुप लग जाता है मेरे बच्चे तो आइसोल्यूसिन बोलते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखो आ, ये हो गया, आ, ये यहाँ पे अगर ये लगा हुआ है मेरे बच्चे तो इसको क्या बोलते हैं मेरे बच्चे, इसको ल्यूसीन बोलते हैं। ठीक है, यानी कि C C S three C S three C H two, अगर ये लगा है तो इसको क्या बोलते हैं, ल्यूसीन के नाम से जानते हैं। ठीक है, और मेरे बच्चे अगर ये लग गया है तो इसको आइसोल्यूसीन के नाम से हम जानते हैं। आर्जिनिन में बेटा ये लग जाता है, लाइसिन में ये लग जाता है। ठीक है, बस एक बार को ये पूरा का पूरा जो आपको ग्राफ है, ये पूरा का पूरा जो आपको जो एनसीईआरटी को ही मैंने डायरेक्टली उठाया है। ठीक है, जितना ये आर की वैल्यू है सब याद रखिएगा। याद रखिएगा भैया, ट्रिप्टोफैन जो अमीनो एसिड होता है इसका वन वर्ड सिंबल डब्ल्यू होता है। कई बार पूछ लेता है डब्ल्यू किस अमीनो एसिड का वन वर्ड का सिंबल है, तो बेटा ट्रिप्टोफैन का है।
ठीक है, इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन बायोलॉजी में पूछे जाते हैं, तो आपको इतना तकलीफ में रहने की इसके लिए ज़रूरत नहीं है। ठीक, अब बात करते हैं बेटा एक्वस सॉल्यूशन में, यानी कि जलीय विलयन में क्या होता है। ठीक है, जलीय विलयन में क्या होता है बेटा, एक हम्म, जलीय विलयन में क्या होता है मेरे बच्चे, हम क्या करते हैं, हम अमीनो एसिड लेते हैं। ठीक है, अब अमीनो एसिड को वाटर में डाल देते हैं। जैसे अमीनो एसिड को वाटर में डालते हैं, यहाँ से H प्लस निकलता है और ये H प्लस नाइट्रोजन के लोन पेयर को ले लेता है और वहां पे हमें ये स्ट्रक्चर मिलता है। ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज रहता है बेटा और नाइट्रोजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। इस संरचना को हम लोग क्या बोलते हैं मेरे बच्चे, ज्यूटर आयन के नाम से जानते हैं। अच्छा, ये अभी भी न्यूट्रल होता है, यहाँ देखो कोई चार्ज नहीं, लेकिन यहाँ जितना पॉजिटिव है उतना ही क्या है मेरे बच्चे, निगेटिव है। चलिए अब बात करते हैं एंजाइम की। ठीक है, एंजाइम का बस एक काम होता है, जैसे उत्प्रेरक की तरह ये काम करते हैं। उत्प्रेरक कौन सी रिएक्शन, जैसे कैटलिस्ट की अगर बात करोगे तो कैटलिस्ट तो किसी रिएक्शन का होता है, है कि नहीं भाई? बिना रिएक्शन के किस बात का कैटलिस्ट? तो कैटलिस्ट तो किसी रिएक्शन का होता है। तो बेटा याद रखना, कैटलिस्ट या उत्प्रेरक होता है किस रिएक्शन का, जैव रासायनिक रिएक्शन का, जैव रासायनिक अभिक्रियाओं का। ठीक है, यानी कि बायोकेमिकल रिएक्शंस में कैटलिस्ट की तरह जो काम करते हैं उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं मेरे बच्चे, एंजाइम के नाम से हम उन्हें जानते हैं। एक एग्जांपल है माल्टोज जो होता है, जैसे बताया मैंने आपको, माल्टोज ग्लूकोज से मिलकर बना होता है, लेकिन अगर माल्टोज को तुम्हें ग्लूकोज में तोड़ना है तो उसके लिए एक एंजाइम लगता है, तो ये काम बहुत जल्दी हो जाता है और उस एंजाइम को क्या बोलते हैं मेरे बच्चे, माल्टेज बोलते हैं। ठीक है, बहुत छोट कम बात करते हैं। अब बात करते हैं विटामिन्स के बारे में, जिसको हम लोग विटामिन बोलते हैं, कई लोग कुछ ज़्यादा पढ़े लिखे लोग इसे विटामिन बोलते हैं। जो बातें बस इसके बारे में ध्यान देने वाली हैं, जो बातें इसके बारे में एकदम से कंसेप्ट बनाने वाली हैं, उन्हीं के बारे में बात करूंगा। विटामिन्स दो प्रकार के होते हैं बेटा, एक होता है फैट सॉल्युबल, यानी कि ऐसे विटामिन जो वसा में घुलनशील होते हैं, ठीक है, जो वसा में घुलनशील होते हैं। एग्जाम्पल बता रहा हूं, फैट सॉल्युबल में एग्जाम्पल है ए डी ई के, यानी vitamin A, vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। तो फैट सॉल्युबल कौन कौन होते हैं बेटा, ए डी ई के। अच्छा, कुछ कुछ ऐसे कुछ ऐसे विटामिन होते हैं जो क्या होते हैं, जल में घुलनशील होते हैं, यानी वाटर में सॉल्युबल होते हैं।
ठीक है शेर, वाटर में सॉल्युबल होते हैं इस तरीके के। अच्छा देखो, विटामिन ए डी ई के तो चले गए फैट सॉल्युबल में, याद रखना ए बी सी डी, ठीक है, A B C D E K, इतने विटामिन होते हैं, एफ नहीं होता है। अच्छा ए डी ई के जो हो गया वो क्या हो गया, फैट सॉल्युबल, वसा में घुलनशील। तो बाकी कौन बचा, बी और सी बचा, तो ये किस में सॉल्युबल होता है, वाटर सॉल्युबल। अच्छा एक बात और याद रखना, विटामिन बी और विटामिन सी, दे सुनो ध्यान से सुनो, विटामिन बी और विटामिन सी, इन दोनों को आपको रेगुलर अपनी डाइट में रखना पड़ता है मेरे बच्चे, ठीक है। क्यों रखना पड़ता है इनको रेगुलर अपनी डाइट पे? क्योंकि ये पानी में घुलनशील होते हैं। अब ये विटामिन पानी में घुलनशील है, यानी कि खून के थ्रू पहुंच जाते हैं किडनी में और पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाते हैं। तो अगर इनकी कमी हो जाएगी तो दिक्कत हो जाएगी, तो इनको रेगुलरली लेना होता है विटामिन बी और विटामिन सी को हमें, ठीक है। चलिए अब कुछ विटामिन के बारे में बता दें, जैसे ये विटामिन ए, विटामिन ए कहाँ पाया जाता है बेटा? फिश लिवर में, ऑयल में, कैरेट में, बटर एंड मिल्क में। कौन सी बीमारी करवाता है बेटा? ये करवाता है xerophthalmia, hardening of cornea of eye. Eye की जो कॉर्निया होती है वो कठोर हो जाती है, किसकी कमी से होती है? विटामिन ए की कमी से होती है। और बेटा नाइट ब्लाइंडनेस भी इस केस में होता है। चलिए विटामिन, अब सुनो सबके नाम सुनो, विटामिन बी वन, ठीक है, विटामिन बी वन, अच्छा ये वन होता है, इसको उल्टा कर दो कुछ टी की तरह लग रहा है, तो विटामिन बी वन का जो नाम होता है, साइंटिफिक नाम होता है बेटा, वो थायमीन होता है, ठीक है। किसमें पाया जाता है? ईस्ट में, मिल्क में, ग्रीन वेजिटेबल्स एंड सीरियल्स में। याद रखना विटामिन बी लेना पड़ता है, वाटर सॉल्युबल होता है। क्या करवा सकता है? बेरी बेरी करवा सकता है, यानी कि लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख नहीं लगेगी, सुखड़ जाओगे, ठीक है। रिटार्डेड ग्रोथ, अरे यार भूख नहीं लगेगी, हर ग्रोथ तुम्हारी क्या हो जाएगी, धीरे हो जाएगी। बेरी बेरी नामक रोग किससे होता है मेरे बच्चे? बेरी बेरी नामक रोग जो होता है वो विटामिन बी वन की कमी से, यानी कि अगर पूछा है कि बेरी बेरी रोग किस वजह से होता है और ऑप्शन में बी वन नहीं दिया है तो थायमीन भी दिया होगा, टिक मार देना। अगला है बेटा विटामिन बी टू, अच्छा बी टू ऐसे लिखा रहता है, दो को ला के डंडा लगा दो आर, यानी कि विटामिन बी टू को क्या बोलेंगे, राइबोफ्लेविन के नाम से जानते हैं, ठीक है। राइबोफ्लेविन इसका नाम होता है, केमिकल नाम होता है। Vitamin B twelve, B two, sorry twelve नहीं, ट्वेल्व बोल दिया तो sorry, vitamin B two, vitamin B two riboflavin. Riboflavin किसमें पाया जाता है मेरे बच्चे? मिल्क में, एग वाइट में, लिवर में और किडनी में पाया जाता है। क्या करवाता है बेटा? ये कैलियोसिस करवा देता है अगर इसकी कमी हो जाएगी। कैलियोसिस में क्या होता है? Fissuring at corners of mouth. अरे किसी किसी का देखे होगे यहीं पे फटा फटा रहता है, बहुत सूखा सूखा फटा फटा रहता है, उनको क्या है, वो किस बीमारी को बोलते हैं? कैलियोसिस। उसको बोलो कि विटामिन बी टू लिया करो, राइबोफ्लेविन लिया करो, ठीक हो जाओगे, ठीक है। और डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स भी होते हैं और burning sensation of the skin, ठीक है, कुछ पेट की दिक्कत होगी, खाना नहीं पचेगा।
और आपके स्किन में क्या होगा, जलन होगी। अगला है विटामिन बी सिक्स। अच्छा, बी सिक्स में सिक्स इस तरीके से है, इसको उलट दो, थोड़ा सा उल्टा पी की तरह लगेगा बेटा, ठीक है, उल्टा पी की तरह लगेगा, पी पर से पायरोडॉक्सिन, ठीक है, विटामिन बी सिक्स यानी कि पायरोडॉक्सिन, ठीक है, कहाँ पाया जाता है, ये भी ईस्ट में, मिल्क में, एग यॉक में, सीरियल्स में एंड ग्राम्स में। ये कन्वल्सन नाम की बीमारी को या, अ, डिफेक्ट को कॉज करता है। अगला है विटामिन बी ट्वेल्व। बेटा विटामिन बी ट्वेल्व में याद रखें एनसीईआरटी में इसका नाम नहीं वर्णित है। विटामिन बी ट्वेल्व मीट में पाया जाता है, फिश में, एग में एंड कर्ड में पाया जाता है। बी ट्वेल्व लेना चाहिए। परनीसियस एनीमिया करा देता है, आरबीसी डेफिशिएंसी इन हीमोग्लोबिन क्या कराता है, अगर विटामिन बी ट्वेल्व की कमी होगी तो आपको क्या हो जाएगा, परनीसियस अमीनी एनीमिया नाम की आपको बीमारी हो जाएगी बेटा, ठीक है, और आपके मतलब हीमोग्लोबिन में आरबीसी कम हो जाएगा। अगला है विटामिन सी। विटामिन सी किसे कहते हैं, याद रखना नाम, एस्कॉर्बिक एसिड को विटामिन सी कहते हैं। सिट्रस फ्रूट, अरे यार ये संतरा, नींबू वगैरह मौसमी में पाया जाता है, आंवला में पाया जाता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में पाया जाता है, मतलब हरे जो पत्ते वाले वेजिटेबल्स होते हैं। ये स्कर्वी नाम की बीमारी करता है, ब्लीडिंग गम्स, ठीक है, गम्स में ब्लीडिंग होती है, संतरा वंतरा खाया करो ठीक हो जाएगी। विटामिन डी, विटामिन डी कहाँ से मिलता है हमको, Exposure to sunlight, fish and egg yolk, egg का, अंडे का वो खाओ, जर्दा खाओ, भुज-, अ, सफेद वाला, अ, पीला वाला, ठीक है, न, मछली दबा के खाओ और धूप सेको, इससे विटामिन डी मिलता है। और विटामिन डी की डिफिशियंसी या उसकी कमी से कौन से रिकेट्स नाम का बे-, मतलब बोन्स में डिफॉर्मिटीज होती है, बोन्स टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, ठीक है। And osteomalacia, soft bones and joint pains in adult. बच्चों में क्या होता है मेरे बच्चे, बच्चों में रिकेट्स नाम की बीमारी होती है विटामिन डी में, और बड़ों में क्या होता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं और जो जोड़ों में दर्द होता है, ठीक है। बात करते हैं विटामिन ई के बारे में। विटामिन ई वेजिटेबल ऑयल्स में, जैसे wheat, germ oil, sunflower oil, मतलब यही सरसों का कच्ची घानी के तेल में विटामिन ई पाया जाता है बेटा। विटामिन ई क्या करता है, इसकी कमी होगी तो increase fragility of RBCs and muscular weakness. बेटा आरबीसी बहुत जल्दी टूटने लगेगा और मस्कुलर वीकनेस यानी कि मसल्स में आपके बहुत कमजोरी लगने लगेगी। लास्ट में है विटामिन के। विटामिन के क्या करवाता है मेरे बच्चे, विटामिन के कहाँ पाया जाता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में, यानी कि हरी पत्तीदार सब्जी में, ठीक है, पालक वालक में बहुत पाया जाता है। ये ब्लड क्लॉटिंग का टाइम बढ़ा देता है, कुछ लोगों का ब्लड जल्दी जम जाता है ना, उसके समय को ये क्या कर देता है मेरे बच्चे, इंक्रीज कर देता है, ठीक है। तो यहां तक हम लोगों का था, अ, बायोमोलिक्यूल्स। इतनी चीजें पढ़ के जाओगे तो दो सवाल आएगा तो एक मैं बोल रहा हूं एक आप सही कर ले जाएंगे, मैं पूरी की गारंटी तो नहीं ले सकता हूं मेरे बच्चे, ये आपको समझना होगा, ठीक है, क्योंकि हम लोग बहुत शॉर्ट में पढ़े हैं। पढ़िए इसको, क्वेश्चंस लगाइए, जो नहीं हो रटिए, ठीक है, क्योंकि मुझे आपके सिलेक्शन से मतलब है, मुझे किसी को मौज नहीं दिलाना है, ज्ञान नहीं देना है। पढ़ते रहिए, ठीक है, एमसीक्यूज करिए। मिलते हैं जल्दी मेरे प्यारे बच्चों, तब तक ख्याल रखिए अपना, धन्यवाद।